वो इन राजनितिक पार्टियों के गोलाम है। मोदी जी चोटी चोटी चीज को ऐसा इवेंट बनाते हैं और इस देश के लोगों को ऐसा गुमरा करते हैं। 400 सीट का ऐसा महल बना रहे हैं जिससे की EVM की गड़बड़ी पे जो अशंका है लोगों को विपक्ष को ये जनता को उस पर वो सवाल न उठाए जाएं। क्या कहेंगे सर्थ 2024 आने वाला है तमाम SCST OVC और माइनोर्टी के जो लोग हैं वो एक नजर बनाये हुए हैं कि 2024 में होने क्या वाला है। अगर इनकी मानसिकता की सरकार अगर 2024 में आ गई। तो आप समझे लिए देश में जो सविधान का तंत्र है जो लोग तंत्र है या जैसे अभी हमने गण राज्य है गण तंत्र दिवस मनाया है कली जो गया है गण तंत्र का मतलब है गण राज्य है गण मतलब लोग और राज्य है मतलब लोगों का राज्य है लोग शाही लो गोट के माध्यम से सविधान के माध्यम से समानता का अधिकार दिया ताकत दी और ये जो सरकार है इस सरकार से केवल हम सब मूल निवासियों को जो 85% है वो SCST हो, OBC हो, Minorities हो उसको अगर खत्रा है तो केवल इस सरकार से सविधान का ही खत्रा है ये सरकार अगर तीसरी बार हमें निकाल के लाएं तो सविधान ये 24 का चुनाव तो जैसे आप कह रहे हैं ये हम सब लोगों के लिए करो ये मरो का चुनाव लेकिन वो तो आप देख रहे हैं कि आरक्षन जो था वो उनने 10 साल के लिए रखा था उनका मकसद ये था कि 10 साल तक हम राजनेतिक रूप से थोड़ा जिन लोगों को पिछड़े हैं उनको आगे रखा जाए लेकिन ये बार बार राजनेतिक पार्टियों ने आरक्षन को उसको बढ़ाया और इन्होंने वो जो राजनेतिक आरक्षन के माध्यम से जो जिन लोगों को इन्होंने MP, MLA, Minister बनाया वो इनके नेता नहीं थे, मंत्री नहीं थे, MLA नहीं थे, MP नहीं थे वो इन राजनेतिक पार्टियों के गोलाम है आज भी देखिए देश में 1.500 के करीब अगर हमारे S.C.S.T. के जो Member of जुड़े हुए है, इस देश में विप जो है, जो तीन लाइन विप जिसको कहते हैं, जिससे कि उनकी सदस्ता चली जाएगी, इस विप का डर है, और हमारे लोग जो सत्ता के बहुत लालची है, किसी भी वैक्ति की पार्टी में कोई MLA बन जाए, MP बन जाए, या कोई रा पती भी रहे, माइनॉरिटी से एक अब्दुलकलाम अजाद साहब भी रहे, उससे पहले मौलाना अजाद भी रहे, अभी साइंटिस्स जो थे हमारे अब्दुलकलाम साहब भी रहे, तो इससे कोई फरक बहुत जादा पढ़ता नहीं है, ठीक है, सिंबॉलिजम की बात है, और कुछ लोग उससे खुश भी होते हैं कि हमारी एक कम्मूनिटी को रिप्रेजेंटेशन दे दिया, लेकिन सही माइनों में अगर समाज में बदलाव करना है, राजनेतिक रूप से, आर्थिक रूप से, समाजी करूप से, सेक्षणी करूप से, तो उसमें जो सरकार हमार लिए जो पॉलिसीज बनाई जाती है, वो पॉलिसी हमारे कितना उन समाज को टच करेगी, और कितना उन पॉलिसीज पर इंप्लीमेंट हो रहा है, उनका क्या रिजल्ट हो रहा है, इस पर मैं समझता हूँ समाज को चिंतन करना चाहिए, ना कि सिंबॉलिजम पर, तो क्या क उसको तो केवल और केवल धोका ही मिला है। उसको तो इनों ने धरम के नाम पर जब इनके पास कुछ करने को लिए हैं जो भी राजनेतिक पार्टी होगी। पेत्य AV अपकी बार मोधी की सरकार तो इन्हों ने जितने अपने वायदे किये थे अगर उस वायद करें लोग एक बार भी अगर चर्चा करें यह गहन-चिंतन करें तो मैं समझता हूं मोधी सरकार माइनस में हैं दो करोड रोजगार देने की इनोंने बात की थी, आज 10 साल में 20 करोड रोजगार कहा है, आज सबसे जादा अगर किसी को रोजगार का नुकसान हुआ है, तो मैं समझता हूँ, इसी वंचित तपके को मूल निवासी को हुआ है, जिसको नौकरी मिलनी बंदोगे और उनका ठे देश में कानून का राज जब खतम हो रहा है, तो आप समझे लिजी इस देश में जो चार बड़े पिलर है, एक कारेपाली का, एक नियाएपाली का, एक आपकी मीडिया, जिसको हम कहते हैं, चौथा पिलर जो कहते हैं तो आज देखें कि सारे पिलर्स पे तो इस सरकार ने सब का गला धबा दिया है दम घोट दिया है आज देश की सबसे मुख्य विपक्षी पार्टियों के मुख्य नेताओं को पार्लेमेंट में जो अपर हाउसे राज्य सबा ये लोक सबा उन्हें बोलने तक नहीं दिया जा रहा अगर वो अपनी बात कोई वेल में जाके उठाते हैं विरोध दर्ज करते हैं तो उनको सस्पेंड कर दिया जाता है देखें ये बहुत बड़ा मोधी जी की मैं इसमें तारीफ करूँगा कि मोदी जी बहुत बड़े event management के master है और अगर कोई एक बहुत बड़ी event management company खोली जाए तो उसके chairman मोदी जी को बनना चाहिए मोदी जी छोटी छोटी चीज को ऐसा event बनाते हैं और इस देश के लोगों को ऐसा गुम्रा करते हैं और मोदी जी तो कोरोना में लोगों से थाली बजबाई थी लोगों से दिये जलबा दिये थे तो मोदी जी के इस मामले में मैं तारीफ जरूर करूँगा कि अभी भी जो ये राम मंदिर का event है ये total paid event था हर बस्तियों में और विशेश रूप से इससे कोई बहुत benefit हो रहा है आज देश में जब literacy rate बहुत down है अभी survey आया है जिस survey में कहा गया है कि देश में जो बच्चे है सरकारी स्कूलों के और सरकारी स्कूलों पर अगर मैं कहूं तो कौन पढ़ रहे हैं हमारे ही समाज के बच्चे पढ़ रहे हैं वंचित समाज के सरकारी स्कूल के बच्चों की हालत यह है कि साथवी आठवी तक का बच्चा आज चार लाइन इंग्लिश की नहीं लिख सकता आज अगर दसवी बारवी के बच्चे को मैट्स का अगर तीन सम्स करा दिये जाएं वो शैद वो नहीं कर पाएंगे वो किवल किताबी एक ग्यानिया कह लिजी जब से एक शिक्षा व्यवस्था में इन्होंने परिवर्तन किया है कि आठवी तक बच्चे को पास कर दिया जा रहा है यह कहीं न कहीं हमारे समाज के साथ कुठारा घात है क्वालिटी एजूकेशन हमें दीनी जा रही सरकारी स्कूलों की हालात बद से बत्तर है हॉस्पिटल्स की हालात बद से बत्तर है और उस वक्त हम इस पूरे देश में मंदिर के नाम पर जशन बना रहे है अर्बो रुपया मंदिरों पर लगाया जा रहा है और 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 मंद चृब्लाव से इस तरीका की बात इसलिए की जा रही है उनकी, पहले ही इसे फासी बाद कहते हैं, फासी बाद में कह रहा है, आप एक ज्यूट आनिरंतर बोलते जाओ, बोलते जाओ, अभी धूप निकली हुई, हम कह रहे हैं, रात हो गई, रात होगी, तो ये इस तरीके का इनका काम है जो ये फैलारे क्योंकि क्योंकि इन्होंने EVM में गड़बड की हुई है वीवी पैट जो है इनका मैं आपको बता दूँ कि इन्होंने उसको सेट किया हुआ है तो ये पहले से ही उसको 400 सीट का ऐसा महल बना रहे हैं जिससे की EVM की गड़बड़ी पे जो अशंक के लोगों को मुल निवासियों को SCSTOBC माइनॉर्टी के लोगों को मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि इस बार इस भारते जनता पार्टी की सरकार को उखाड के फैक दीजिए नहीं तो ये बाबा साब का सविधान कहीं ना कहीं उजार देंगे खराब कर देंगे खतम कर कर दिएつập कर देंगे लारते लारते जयार कर अ अर्ण करक暂शा साब करा हूं